सो हलो फ्रेंड सो कैसे हो आप लोग आई होप कि सब अच्छे होंगे मैं भी अच्छा हूँ गाइस सो गाइस मैंने आप लोगों को कल बताया कि उस तरह का सुहाना मौसम होता है तो मैं अपने फ्रेंड लोगे के साथ हमें सा इंजोई और गेम खेलता हूँ और गाइस जब जो उस तरह का मौसम होता है बारिस होता है तो हमारे गाउँ छेत्र का मौसम कुछ अलाग ही दिखाई पड़ता है और द्रिस से चेंज हो जाता है जो कि काउ में ही होता है गाउँ का कुछ अलाग ही होता है इस तरह के मौसम में गाउँ छेत्र का माहौल चेंज हो जाता है और द्रिश से पूरा अलग दिखाई देता है मैं आप लोगों को उस द्रिश से को दिखाऊंगा आगे तो मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहे हैं वैसे तो गाओं का द्रिश से सीटी से अलग ही होता है आप लोग को पता है तो चलिए गैस आगे आप लोगों को बताता हुआ है तो चलिए गैस हम लोग उपर चलते हैं और आप लोगों को बताते हैं आपने गाउं का द्रीश से जो कि बहुंच नेचुरेली होता है अभी बारिस का एक दिन होने के बाद सुप्रेड मैं भी आगया हूं पर और आगया और उपर जाकर आप लोगों को बहुंच अ हमारे गाउं में बारिस होने पर हमारे चैतरे में कुछ इस तरह का महौल दिखाई देता है और बहुत एच्छा ब्यूटिफॉल नेचुरली दिखाई देता है देख लो आप लोग बहुत अच्छे द्रीश से दिखाई देता है गाईस हमारे गाउं का कुछ नजारा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ आज जो कि एक दिन बाद बारिस होने पर बहुत अच्छे से दिखाई देता है देख लो गैस आप लोग देख सकते हो किस तरह का महौल है आज बहुत अच्छे नेचुरली दीख रहा है आज का मौसम आप लोग को बता रहा हूँ मैं और देख लोगाइस आज सूर्य भी बहुत अच्छे से उग रहा है और महौल को पूरा साब किया है आज क्योंकि कल बहुत ज़्यादा ठन लग रहा था सान तक एक भी सूरज का किरणा नहीं दिखा था आज बहुत अच्छे से है मौसम तो बहुत चेंज आ जाता है हमारे गाउं उच्छे तरह में इस तरह का जब भी एक दिन बारिस हुआ और दूसरे दिन में बहुत अच्छे नाचारा दिखने को पड़ता है तो उसी को आप लोगों को बता रहा था गाईस so friend I hope कि आप लोगों को मेरा आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा गाईस इस तरह का मेरे वीडियो में आप लोगों को ब्लोग मिलते रहेगा सो गाइस कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरा वीडियो आज का आप लोगों को कैसे लगा और जो मेरे चैनल में नए हैं और सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भोलना गाइस क्योंकि इससे जब भी मैं नए वीडियो डालूं आपको मिले तो ठीक है फिर गाइस धन्यवाद